एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है और आज की इस वीडियो में हम फिर से लाएं एक बार बायो के इंपॉर्डेंट क्वेश्चिन कक्षा 10 में जो विज्ञान का पेपर होना है आप लोगों का बोल्ड परिक्षा कक्षा 10 के लिए दोस्तों समें आपका जीव विज आते हैं 25 नंबर की एक वीडियो पहले से अप्लोड हो चुका है उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा अब यह एक और सेट है क्वेश्चिन का इन क्वेश्चिन को आपको लगातार हल करना चाहिए अगर बहुत ही अच्छे माक्स प्राप्त करन स्रावित करता है क्या स्रावित करता या करता आपको बताना है इसमें लार स्रावित करता है या जठर रस या फिर पित रस या आगनया शिक्रस दूसरा प्रेशन है हमारा पतज़ड से संबंदित हार्मोन्स कौन सा है ऑक्सिन है या जिब्रेलिन है या अप्सिक अमल है या कि एक दुषंकर का दर्श प्रारूप, यानि कि जो फिनोटाइप होता है, वो क्या होगा, एक अनुपात दो अनुपात एक होगा, या दो अनुपात एक अनुपात दो अनुपात दो होगा, या 9s23, 3s23, 3s21, क्या होगा अब दो दो नंबर के प्रशने स्टार्ट होते हैं दोस्तों दो दो नंबर के प्रशने हमारे कुछ इस प्रकार है कि सबसे पहला प्रशने हमारा प्रतिवर्ति क्रिया तथा टहलने के बीच क्या अंतर है ये सबसे पहला हमारा प्रशने दोस्तो जो की दो नंबर का है प्रतिवर्ति क्रिया और टहलने के बीच क्या अंतर है खा प्रशने दोस्तो रितुसराव क्यों होता है ये भी एक प्रशन है आपका ये भी दो नंबर में पूछा गया है तीसरा प्रशन है हमारा कि जीवन के उद्भव यानि कि जीवन की उत्पत्ती का कि जीवन की उत्पत्ती प्रत्वी पर कैसे हुई का आधुनिक ओपैरिन सिध्धान्त क्या है दो नमबर में आपको संक्षित टिप पड़ी यानि की लगबग एक पेज तक आपको लिखना होगा नेक्स हमारा क्वेशन अब चार नमबर के क्वेशन स्टार्ट हो गया है यहाँ पर सबसे पहला जो क्वेशन है ग्यारा का का सेक्षन है उसमें पूछा गया है रुधिर और लसिका में अंतर इस प्रश्कीशए दोस्तों बता नहीं सकते की के क्योसिन कितना ज्यादा इंपॉडटेंट है आप यह पिल्कुल मत छोड़िएगा चार अंका दोस्तों यह क्वेशन है अथवा में आपको एक विकल्ब दे दिया है कि जाईलम तता फ्लोय में पदार्थों के वहन में क्या अंतर है यह भी दोस्तों या तो आप उपर वाला कर सकते हो या फिर आप ये कर सकते हो दूसरा प्रिशन है, पादपों में अलहेंगिक जनन पर संक्षिप्त टिपणही लिखूझे जनन भूराण से होता है, आपको इसके बारे में लिखना पड़ेगा चार अंगा question है अथवागर कि आपको एक विकल्ब दे दिया गया है अनुवानशिकी के गुडसूत्र सिध्धान्थ का वरणन कीजिये और आपको उसमें से एक क्वेशन सॉल्व करना पड़ेगा जो की साथ नंबर का होगा दोस्तो सबसे पहला हमारा प्रशन है कि डार्विन के प्राकृतिक वरणवाद के मुख्य चार बिंदूओं का वरणण कीजिए डार्विन का जो प्राकृतिक वरणवाद था नेचुरल सेलेक्शन थियोरी जो डार्विन ने दी थी उसके मुख्य चार बिंदू आपको उठा के लिख देने हैं ये साथ अंग का प्रशन है अथोआ आपको एक विकल्प दे दिया गया है कि बीजो के अंकूरण तथा उनके अंकूरण के प्रकारों को उधारड सहित लिखिए या फिर आप ये वाला क्वेशन करो या फिर आप ये वाला क्वेशन करो दोस्तों साथ नंबर का एक लॉंग आंसर टाइप कोशन होगा जीव विग्यान वाले पार्ट में चार चार नंबर के दो कोशन होगे तो आठ साथ पंद्रा और दो दो नंबर के तीन कोशन होगे तो छे नंबर के हो जाएंगे लगूतर ये प्रेशन टाइप के आपके छे नंबरी हो जाएंगे और चार हो जाएंगे बहु विकल्पी कुल आपके मिलाके पचीस नंबर के प्रेशन बायो वाले सेक्शन में पूछे जाते हैं इसी तरह की important videos को लगातार प्राप्त कने के लिए exams विदे में इसको subscribe जरूर कीजिए मिलते हैं अपने next video में, till then आपको पढ़ना चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए thanks for watching and listening me and good luck for your future, thank you and bye-bye